सूरत की एक महिला ने पानी में आग लगाने वाली कहावत को सच कर दिखाया है दरसल पूजा ज्वैन नाम की इस महिला ने सेंसर से चलने वाले पानी के लेंप की मदद से सौ घंटे तक दिये जलाए जा सकने वाले शोध ने महगाई के खिलाफ काम कर दिया है जहां एक तरफ घी और खादे तेल कोई कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है वहें इस इको फ्रेंडली दिये ने देश की जंता को महगाई के इस दौर में काफी मदद की है लोग भी काफी दिल्चस्पी के साथ ये दिये बाजारों में खरीदी करते हुए दिखाई दे रहे है यही वज़ा है कि शहर के बाजार में पानी के दिये देखने को मिल रहे है दिये में पानी डालते ही सेंसर सक्रिय हो जाता है और दिया जल जाता है तेल और घी के बहुत बढ़ गए हैं तो हर आदमी दिवाली किस तरीके से खुशियों से मनाए तो उसी को सोचके उसी को अंडर प्रोसिक्यूशन में लेके हम लोग ने ये नया कौंसेप लाए है जिसमें दियो में अब जैसा ही दो टपके पानी दालते हो वो चालू हो जाता है दरसल इसैं इस वक्त महंगाई सात्मे आसमान पर है दिवाली में बहा裡 दिये को पानी के कीमत में महंगाई देखने को मिल रही है साथी खादे तेल और घी की क्लिमतों में भी बढ़ोतरी है मसला यह है कि दीपावली में दीए को जलाने के लिए तेल और घी के ज़रुत पड़ती है इसी वज़ा से ग्रहणियों ने दूसरा विकल्प चुना है जिसमें शहर के बाजारों में नजर आने वाले पानी के दिये इस समय ग्रहणियों को अपनी और आकर शुक कर रहे हैं यह बहुत ही इको फ्रेंडली है कोई भी हवा आती है तो यह कोई भुचता नहीं है बच्चों से इसके लिए बिल्कुल भी डर नहीं है अगर छोटे बच्चे आपके घर में है तो उनका हाथ जल जाए कोई कपड़ा जल जाए उसका भी आपको बिल्कुल भी डर नहीं है इसमें यह बहुत ही अराम से जलते हैं आप पानी दो टपके डालिए दो ड्रॉप्स डालिए और इट लिट्स इको फ्रेंडली इस नॉन पल्यूशन पल्यूशन नहीं क्रियेट करता है कोई फ्लेम्स नहीं आते हैं बहुत ही कोस्ट अफेक्टिव यह वाले दियेज हैं तो यही सोचके कि इस बार दिवाली हर आदमी बहुत ही रिजनेबल तरीके से बहुत बजट फ्रेंडली होके इस तरीके से मनाएं तो हाप दिवाली इन लेम्पों को बैटरी पर सौ घंटे से अधिक समय तक जलाया जा सकता है इस बारे में पूजा आशीश रहन ने ये कहा है कि ये लेम्प पूरी तरह से परियावरन के अनुकूल है परियावरन को नुकसान नहीं पहुचाते हैं हवा से दिया बुजने या फिर बच्चों को जुलसने का डर भी नहीं है ये एक असली दिये की तरह देखता है और बाजारों में मांग भी इसकी काफी जादा है तुकूल मिलाकर इस दीपावली जलाएं इको फ्रेंडली दिया और खिफायती इंडियों को ले कर जाए अपने घर